Hello student, R P public school Jogither के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और इस चैनल के माध्यम से आज हम अवकलन के बहुत महत्वपूर्ण सवाल लेके आए हैं आपको। ये दो सवाल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप देखिए। पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है एफ एक्स बराबर log e log e x। तो इसको जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कैसे करेंगे? एफ डैश एक्स निकालना है हमें, वो कह रहा है find the value f dash x, और वो ई पे पूछ रहा है फिर तो ई पे तो पहले ही नहीं, तभी निकालेंगे जब एफ, एफ एक्स निकाल लेंगे, एफ डैश एक्स निकाल लेंगे। तो एफ, एफ एक्स तो ये दिया है, अब एफ डैश एक्स कैसे निकाले? तो हमने करा एफ डैश एक्स बराबर, ये हमने एक्स मान लिया, तो लॉग एक्स का होता है one upon x, log x बराबर वन अपॉन एक्स, भाई लॉग एक्स ये पूरा एक्स हो गया, लॉग एक्स बराबर। अब इसका फिर से करेंगे तो इसका फिर से करेंगे तो लिखेंगे डी बटे डी एक्स बराबर लॉग ई एक्स, इसका एक्स आ जाएगा तो हो जाएगा one upon x log e x, ये एफ डैश एक्स आ गया। अब हमें चाहिए एफ ई की वैल्यू, तो एफ डैश ई की वैल्यू चाहिए, तो यानी कि जहां एक्स है वहां हम ई रख देंगे, तो ये हो जाएगा ई, ये हो जाएगा लॉग ई और ई, इसका मान वन, तो आंसर आया वन अपॉन ई। इसका मतलब एफ डैश एक्स बराबर आ गया वन अपॉन ई, और यही आंसर है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है x equal to one plus log t upon t square. T के सापेक्ष करेंगे तो dx over dt बराबर टी स्क्वायर को छोड़ देंगे और इसका करेंगे वन प्लस लॉग टी का, फिर माइनस इसको छोड़ देंगे वन प्लस लॉग टी और किसका करेंगे टी स्क्वायर का करेंगे, टी की पावर फोर हो जाएगी। ये टी स्क्वायर ऐसे ही रहा, इसका आएगा वन अपॉन टी, ये हो गया वन प्लस लॉग टी और इसका आ जाएगा टू टी और ये हो जाएगा टी फोर। टी से टी कैंसिल हो गया तो बचा t minus one plus log t और into two t upon t four. T से टी कैंसिल हो गया तो बचा one minus one plus log t एक टी कम हो गया तो बचा टू और नीचे हो गया टी क्यूब, वन ऐसे ही रहा, माइनस टू गुणा कर देंगे तो माइनस का टू हो जाएगा और माइनस का हो जाएगा two log t upon t cube. और सॉल्व करेंगे तो हो जाएगा d x over d t बराबर वन माइनस, यानी कि यहाँ पर माइनस वन बचेगा, दो में से एक गया माइनस वन बचा और माइनस का बचेगा two log t upon t cube, t cube बचा। इसके बाद है नेक्स्ट है हमारे पास, इसका सेकंड पार्ट है ये y equal to three plus two log t upon t, t है। D y over d t बराबर टी को छोड़ देंगे और three plus two log t का अवकलन करेंगे, फिर three plus two log t को छोड़ देंगे और टी का करेंगे। टी का जब अवकलन करेंगे टी स्क्वायर हो जाएगा, इसका टी ऐसे ही रहेगा, इसका जीरो हो जाएगा, इसका हो जाएगा two by t, two by t हो जाएगा minus three plus two log t और इसका वन हो जाएगा, ये हो जाएगा टी स्क्वायर। टी से टी कैंसिल हो गया तो टू बचा, माइनस थ्री बचा, माइनस अंदर गुणा करेंगे तो हो जाएगा टू लॉग टी अपॉन हो जाएगा टी स्क्वायर। ये, ये हमारे पास बचेंगे माइनस वन माइनस के टू लॉग टी अपॉन बचेगा t square. D y over d t हमें फाइंड करना है, d y over d x find करना है। हमसे कह रहा है d y over d x, यानी कि बाई वाली टर्म ऊपर रखेंगे तो minus one minus two log t upon t square, जब डिवाइड करेंगे तो डी एक्स वाली टर्म पलट जाएगी। डी एक्स वाली टर्म ये है तो हो जाएगा t cube upon minus one minus two log t, minus two log t ये कैंसिल हो गया तो बचा t cube upon t square, divide किया तो आ गया टी, यानी कि हमारे पास आया d y over d x बराबर t, d y over d x बराबर टी आया। यहाँ पर भी हम d x over d t लिख सकते हैं बार बार, d x over d t, d x over d t और d x over d t. ये छूटे हुए पॉइंट्स हमने क्लियर कर दिए। यहाँ लिख सकते हैं d y over d t, d y over d t. ये दो क्वेश्चन आपके बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप इनकी प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करेंगे जरूर सीख जाएंगे। Thank you very much.